आज आसमान पर बड़ी उदासी छाई हुई थी। मालूम होता था कि जैसे ज़मीन से आने वाली नाखुशगवार मौसम की शिकायत ने सूरज, बादल और हवा को अफसुर्दा और परेशान कर दिया था। ऐसा क्या लिखा होगा इसमें? आह भरती हुई हवा ने सूरज से कहा, अगर तुम इतना गर्म ना होते, इतना ना चमकते तो लोग पसीने में ना डूबते और सब कुछ ठीक होता। सूरज ने इतरा कर बोला, मेरी शुआएँ तो इंसानी सेहत के लिए बहुत मुफीद हैं। धूप में लोग समंदर किनारे घूमने जाते हैं और तो और कपड़े भी जल्दी से सूख जाते हैं। सारा मौसम बादल ने ख़राब कर रखा है। काली घटा बनकर छा जाता है और बारिश करके सब कुछ गीला कर देता है। आपके ख्याल में बादल की वजह से माहौल ख़राब होता है? बादल ने झड़क कर कहा, क्या तुमने नहीं देखा? बारिश में बच्चे किस तरह खेलते हैं? लोग मेरा मज़ा लेने के लिए पकौड़े और मज़े मज़े के खाने खाते हैं। फिर तेज़ हवा का झोंका अपने साथ बादल ले जाता है और सारा मज़ा किरकिरा कर देता है। हवा की वजह से क्या होता होगा? हवा ने झट से कहा, तुम क्या जानो मेरी अहमियत? मेरे ही बल पर फूल खिलते हैं, बागात महकते हैं और परिंदे उड़ते हैं। तीनों यूँ ही आपस में लड़ने लगे। हम्म आपके ख्याल में कौन जीतेगा इन तीनों में से? पहली बारी सूरज की आई। सूरज अपने उरूज पर आया और आग का गोला बनकर ज़ोर से चमका। अरे, ये क्या? नीचे देखा तो लोग पसीने में डूब रहे थे। कोई ठंडे पानी की तलाश में था तो कोई कुल्फी के लिए तरस रहा था। हवा ने हँसते हुए कहा, अरे हटो, अब मेरी बारी है।
शाय शाय करके ऐसी तेज हवा चली कि कहीं कहीं पे धूल उड़ने लगी और किसी की टोपी दूर जा गिरी। बादल की वजह से क्या हुआ होगा? ये देखकर बादल बोला, तुम दोनों से नहीं होगा, अब देखो मेरा कमाल। झट से काली घटा छाई, बिजली कड़की और टिप टिप बारिश बरसने लगी। लोग दौड़े, फिसले और घरों के अंदर भाग गए। ये मंजर देखकर सूरज, बादल और हवा तीनों उदास होकर खामोशी से बैठ गए। इतने में उन्हें ज़मीन से धीमी सी आवाज़ आई, कितना दिलकश समा होता अगर हल्की सी धूप होती, सफ़ेद बादल छाए होते और धीरे से हवा चलती। हम्म अगर ऐसा होता तो कैसा मौसम होता? ये सुनकर सूरज, बादल और हवा को ख्याल आया कि वो तीनों मिलकर मौसम को खुशगवार बना सकते हैं और ये सोचकर तीनों ने फ़ौरन दोस्ती कर ली।